हेलो दोस्तों, आज की वीडियो बताऊंगा WhatsApp chat backup and restore 2024। WhatsApp का chat backup kaise लें, whatsapp backup kaise करें। WhatsApp का chat को backup लेने के लिए आपको सबसे पहले WhatsApp की ऑफिशियल ऐप को ओपन करना है। जिसे आप WhatsApp की ऑफिशियल ऐप को ओपन करते हो कोई इस तरह का इंटरफेस आता है। WhatsApp का chat backup को लेने के लिए आपको टॉप पे थ्री डॉट वाला ऑप्शन को मिलता है, आपको इस थ्री डॉट पे क्लिक करना है। इसे आप थ्री डॉट पे क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा सेटिंग्स, तो आपको इस सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा सेटिंग, तो यहाँ पे आपका WhatsApp का नेम शो कर जाएगा और डीपी भी शो कर जाएगा। WhatsApp का chat backup को 2024 में लेने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन है chats, theme, wallpaper, chat history, तो आपको इस chat वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसे आप चैट्स पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा chats. WhatsApp chat backup and restore 2024 में करने के लिए आपको नीचे तरफ आ जाना है। यहाँ पे एक ऑप्शन होता है chat backup, तो आपको इस chat backup पे क्लिक करना है। जिसे आप chat backup पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा chat backup, backup setting, backup your chat and media to your Google account storage, you can restore them on a new phone after you download WhatsApp on it. तो WhatsApp का chat backup को लेने के लिए आपको सबसे पहले अपना गूगल अकाउंट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आता है गूगल अकाउंट, जिसे आप गूगल अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपका सभी जीमेल आईडी यहाँ पे आपका शो कर जाएगा। तो आपको जिस भी जीमेल अकाउंट पे आपका chat backup लेना है उसको सिलेक्ट कर लेना है। जस्ट डेमो दिखाने के लिए मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट कर देने के बाद यहाँ पे आपका गूगल अकाउंट सिलेक्ट हो जाएगा। गूगल अकाउंट को सिलेक्ट कर देने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आता है फ्रीक्वेंसी, तो आपको इस फ्रीक्वेंसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जिसे आप फ्रीक्वेंसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन आता है डेली, तो आपको इस डेली वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है ताकि आपका जो backup वो डेली हो। ठीक है, डेली वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर देने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलता है इंक्लूड वीडियोस, तो आपको इंक्लूड वीडियोस वाले ऑप्शन को ऑन करना है। तो ऑन करने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जिसे आप इस पर क्लिक करोगे ये ऑप्शन ऑन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आपका वीडियो का साइज शो कर जाएगा। मेरे यहाँ पे ट्वेंटी नाइन एम बी शो कर रहा है। ठीक है, आपका शो कर जाएगा। Then यहाँ पे एक ऑप्शन आता है backup यूजिंग सेलुलर, तो आपको इस वाले ऑप्शन को भी ऑन कर लेना है। तो ऑन करने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, आपका ये ऑप्शन ऑन हो जाएगा। यहाँ पे आपको ग्रीन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ठीक है, then आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन आता है एंड टू एंड इनक्रिप्टेड, तो आपको इसको ऑफ ही रखना है। ठीक है, then आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टॉप पे एक ऑप्शन मिलता है backup ग्रीन पे, तो आपको इस backup वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जिससे आप backup वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। Backing up messages, please wait a moment. आपका जो chat है वो backup होना ले जाएगा। तो यहाँ पे ले सकते हो हमारा backup हो रहा है, यहाँ पे लोडिंग शो कर रहा है। तो यहाँ पे आपका एम बी शो कर जाएगा, मेरा यहाँ पे ट्वेंटी वन एम बी शो कर रहा है, तो मेरा जल्दी हो जाएगा। अगर आपका जी बी में होगा तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है। सो फ्रेंड्स सकते हो हमारा हंड्रेड परसेंट हो चुका है और हमारा backup भी सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पे आपका टाइम दिखा देगा, अभी हो रहा है रात का एक बजकर ट्वेंटी फाइव ए एम हो रहा है, तो मेरा यहाँ पे टाइम दिखा रहा है, तो आपका टाइम शो कर जाएगा। और मेरा यहाँ पे backup साइज दिखा रहा है ट्वेंटी वन एम बी। चलिए मैं आपको अनइंस्टॉल करके दिखा देता हूँ whatsapp. तो यहाँ पे आप लोग सकते हैं मेरा यहाँ पे कुछ chat शो कर रहा है, जैसे कि आप लोग सकते हो फेसबुक का यहाँ पे शो कर रहा है कुछ पुराना chat, आप लोग देख लीजिए। मैं अभी आपको whatsapp को अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। और मेरा यहाँ पे जितना भी जो chat है, जैसे कि आप लोग सकते हो मेटा एआई के साथ मैंने कुछ chat किया है, ये भी वापस आ जाएगा। तो चलिए मैं आपको अनइंस्टॉल करके दिखा देता हूँ लाइव प्रूफ के साथ। मैं इसको लॉन्ग प्रेस करता हूँ, अनइंस्टॉल कर देता हूँ, ठीक है। हमारा whatsapp अनइंस्टॉल हो चुका है। मैं आपको दोबारा से whatsapp को इंस्टॉल करके दिखाऊंगा और मेरा chat को भी वापस ला के दिखाऊंगा। तो chat को वापस लाने के लिए आपको सबसे पहले आपको whatsapp को इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। इसे आप whatsapp को इंस्टॉल करोगे, ये इंस्टॉल होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। ओके गाइस, हमारा whatsapp इंस्टॉल हो चुका है। इंस्टॉल कर देने के बाद आपको ओपन करना है। तो यहाँ आप लोग देख सकते हो हमारा न्यू whatsapp ओपन हो चुका है। देन आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। मैं इंग्लिश को सिलेक्ट कर दिया हूँ। सिलेक्ट कर देने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आता है अग्री एंड कंटिन्यू, तो आपको अग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसे आप अग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा एंटर मोबाइल नंबर। तो मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को दे देता हूँ। मोबाइल नंबर को एंटर कर देने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, ये कनेक्टिंग शो करेगा, आपको वेट करना है। देन आपका जो मोबाइल नंबर वो वेरीफाई हो जाएगा। देन आपको क्या करना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसे आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा कॉन्टैक्ट्स एंड मीडिया, तो आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे ही क्लिक करना है, ठीक है। इसे आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा allow WhatsApp to access your contact, तो आपको अलाउ पे क्लिक करना है। Allow WhatsApp to access photos and media on your device, तो आपको अलाउ पे क्लिक करना है। इसे आप अलाउ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ जाएगा लुकिंग फॉर backup, यहाँ पे ये लोडिंग शो करेगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है, इंतज़ार करना है। देन आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा restore backup, restore your chat, ठीक है। तो यहाँ पे आपका गूगल अकाउंट शो कर जाएगा जो आपने, जिसका आपने backup लिया था गूगल आईडी से, ठीक है। यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा restore your message and media from Google storage, if you do not restore now you won't be able to restore later. Then यहाँ पे एक ऑप्शन आता है रिस्टोर स्किप, तो आपको क्या करना है, रिस्टोर वाले पे ही क्लिक करना है, ठीक है। जिसे आप रिस्टोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आपका चैट्स रिस्टोर होने लग जाएगा। यहाँ आप ले सकते हो ऑप्शन आ जाएगा फिनिशिंग 99%, ठीक है। डिपेंड करता है आपका कितना साइज़ है, ठीक है। तो मेरे यहाँ पे 21 एम बी का है, तो ये कुछ सेकंड में हो गया है। देन आपके सामने एक ऑप्शन आता है नेक्स्ट। तो अगर आपका यहाँ पे ज़्यादा साइज़ होगा तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है। देन यहाँ पे एक ऑप्शन आता है नेक्स्ट, तो आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, यहाँ पे पेज लोड होगा, यहाँ पे आपका नेम शो कर जाएगा, या फिर अपना नेम को एंटर कर सकते हो। मैं यहाँ पे नेम एंटर कर दिया हूँ जवाद। देन आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे कनेक्टिंग शो करेगा। देन आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा make your next login easier. तो यहाँ पे आप आ, पास की को क्रिएट कर सकते हो, नहीं तो आप स्किप कर सकते हो। तो अभी मैं फिलहाल स्किप पे क्लिक करता हूँ। इसे आप स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे इनिशियलाइजिंग शो करेगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ आप ले सकते हो हमारा जो पुराना chat का यहाँ पे मैसेज शो कर रहा है। यहाँ आप ले सकते हो यहाँ पे मेटा ए पे जो मैंने chat किया था वो भी यहाँ पे शो कर रहा है। सो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप whatsapp का chat backup को ले सकते हो 2024 में। अगर आपको कोई प्रॉब्लम्स या इशूज़ आ रहा है, आपका whatsapp का मैसेज या फिर photos videos का backup नहीं ले पा रहे हो, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, मैं आपका ज़रूर हेल्प करूंगा। तो आपको क्या करना है, इंस्टाग्राम ओपन करना है और मुझे यहाँ पे सर्च कर लेना है। मेरा यूज़र नेम है Shaikh Jawad Ali, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आप मुझे फॉलो करना, देन आप मुझे मैसेज कर सकते हो। डेफिनेटली मैं आपका हेल्प करने का ट्राई करूँगा, ठीक है। सो वीडियो पसंद तो प्लीज़ को लाइक कीजिएगा, चैनल पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।